आज के टाइम पे Shiba Inu का क्रेज कुछ इस टाइप से समझ सकते हैं कि अगर आप सर्च करते हैं कि best crypto currency for invest 2024 तो Shiba Inu का नंबर यहाँ पर जो है अच्छे खासे पैदान पर आ रहा है और ये इस बात का संकेत दे रहा है कि आगामी दिनों में Shiba Inu में जो डेवलपमेंट हुए उसका असर मार्केट के ऊपर देखने को मिलेगा। और इन्वेस्टर इसी बात को लेकर काफ़ी कमेंट्स मेरे तरफ से पूछ रहे हैं मुझे कि यार सर 2024 में क्या Shiba Inu की प्राइस वन डॉलर को अचीव कर सकती है, रीच वन डॉलर। तो आज इसी के ऊपर बात करेंगे कितनी संभावनाएं यहाँ पर बन रही है कि Shiba Inu 2024 में ही एक डॉलर पहुँच जाए। देखिए, मैं आपको स्पष्ट कर दूं वीडियो शुरू करने से पहले कि Shiba Inu 2024 में एक डॉलर पॉसिबल नहीं है, लेकिन जब हम एक डॉलर की बात करते हैं तो यहाँ पर बहुत सारी संभावनाएं नज़र आती है, क्योंकि एक डॉलर का टारगेट यानी कि Shiba Inu में 10 लाख परसेंट से भी ज़्यादा का पंप। लेकिन अगर हमें 10 लाख परसेंट नहीं मिले और हमें 3 लाख परसेंट, 2 लाख परसेंट, I think दस हज़ार परसेंट भी पंप मिल जाए नहीं, तब भी हम लाखों में खेल सकते हैं यहाँ पर, और इतना पैसा कमाएंगे जितना शायद हम हमारे जीवन में काम करते हुए भी नहीं कमा पाएंगे। तो Shiba Inu से जब हम एक डॉलर का टारगेट रखते हैं तो कम से कम उतना तो अचीव मार्केट कर ही देगा जितनी संभावना है। यानी कि सोच सकते हैं कि ऐसी क्रिप्टो करेंसी जिसके बारे में एक डॉलर तक का यानी कि 10 लाख परसेंट का रिटर्न की एक्सपेक्ट की जा रही है। यार जब इतना बड़ा टारगेट रख सकते हैं तो छोटा टारगेट तो ऑब्वियसली मार्केट से अचीव होगा, स्पष्ट तौर पर है ना। तो यहाँ पर हम उन्हीं संभावनाओं के ऊपर बात करेंगे कि बिटकॉइन के संदर्भ में और मार्केट के हालिया प्रदर्शन के हिसाब से और Shiba Inu के जिस टाइप से डेवलपमेंट्स हैं उनके बेसिस पर मार्केट ने किस टाइप से यहाँ पर जो है अपना प्रदर्शन यहाँ पर दिखाया है और आगामी दिनों में कैसा प्रदर्शन यहाँ पर दोहरा सकती है। तो वर्तमान के परिदृश्य से देखें, लेकिन उससे पहले चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना इस टाइप के वीडियो पाने के लिए और हर अपडेट से Shiba Inu से रिलेटेड, क्योंकि ये Shiba Inu YouTube channel ही है जो Shiba Inu के बारे में ही बात करता है। अगर आप यहाँ पर मार्केट में देखें तो यहाँ पर आपको आज की कंडीशन में एक इस टाइप से आर्टिकल भी देखने को मिल रहा है जहाँ पर Shiba Inu की कीमत बताया गया है कि नए DAO और शिबेरियम जैसे टेक्निकल डेवलपमेंट के साथ गति प्राप्त करने की बात कही गई है और बताया गया है कि व्यापक तौर पर इस, इस मीम कॉइन के प्रति रोजों की लोगों की जो रुचि है वो बढ़ी है और संभावित डेवलपमेंट के लिए मार्केट तैयार भी हो रहा है। जिसमें कुछ इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर अगर गौर करें तो बताई गई है कि लोकप्रिय क्रिप्टो करेंसी में 77% की प्रभावशाली वृद्धि यहाँ पर देखी गई पिछले साल और बाजार में पॉजिटिव रुझान संभावित तौर पर इम्पोर्टेंट प्रॉफिट के बारे में इन्वेस्टरों के बीच उत्साह बढ़ा रहा है और व्यापक तौर पर कभी-कभार गिरावट के बावजूद Shiba अपने साथियों की तुलना में उल्लेखनीय रूप से अच्छा प्रदर्शन कर रहा है। तो ये एक इम्पोर्टेंट बात हो जाती है कि अपने साथियों की तुलना में अच्छा प्रदर्शन कर रहा है, जिस बात को मैं कई दिनों से बोल भी रहा हूँ आपको। अगर आप 30 दिन का ग्राफ आप मीम टोकन का देखोगे ना तो आप देखो Shiba inu मात्र 18 परसेंट गिरा है, वही पेपे उन छत्तीस परसेंट, तेईस परसेंट डोज कॉइन, पैंतीस परसेंट डॉग और फ्लोकी जैसा कॉइन सोलह परसेंट और बोंक जैसा कॉइन पैंतीस परसेंट। फ्लोकी ही एक अकेला कॉइन है जो कम गिरा है, अन्यथा आप सभी कॉइन में बड़ी गिरावट देख सकते हैं। और ये बात इस बात का संकेत है कि ये वही कॉइन है जो फरवरी और मार्च अप्रैल में किस तेज़ी से बढ़ रहे थे। Shiba inu को पीछे छोड़ दिया था इन कॉइन ने, और आज इनकी हालत बुरी है। पेपे और डॉग तो सबसे ज़्यादा बुरी हालत में है। ये इसी बात का संकेत है कि मार्केट ने थोड़ा सा अपने आप में परिवर्तन किया है, इन्वेस्टरों ने सोचना और नज़रिया बदला है। और ये नज़रिया केवल मैं मान रहा हूँ Shiba inu के हालिया डेवलपमेंट्स की वजह से। अगर हम बात करें एक डॉलर का, तो एक डॉलर का टारगेट 2024 में अचीव नहीं हो सकता, लेकिन जिस टाइप से हार्ड फोर्क का बर्न मैकेनिज्म यहाँ पर शिबा टॉर्च सॉरी लॉन्च हो रहा है, हुआ है, लाइव हुआ है, उसके बाद हम संभावनाएं दिखा सकते हैं कि जो Shiba inu है एक डॉलर का जो टारगेट है वो अचीव कर सकता है। हालांकि 24 में ये पॉसिबल नहीं है, लेकिन आगामी सालों में इस बात का हम संकेत देख सकते हैं। यहाँ पर अगर आप इस बर्न पोर्टर शिबा टॉर्च को देखेंगे तो यहाँ पर स्पष्ट तौर पर इसका बारे में यहाँ पर डिटेल बताया है। मैंने दो तीन वीडियो भी इसके बारे में बताया था, आप जाके चैनल पर हार्ड फोर्क, शिबा टॉर्च और श्रवण मतलब CryptoGyaan लिख देना, आपको वीडियो मिल जाएंगे, या फिर चैनल पर ढूंढ लेना। इसमें स्पष्ट तौर पर शिबा टॉर्च की प्रोसेस बर्निंग के बारे में बताया था और इसमें स्पष्ट तौर पर कहा गया था कि शिबा टॉर्च लॉन्च होने के बाद शिबा की ऑटोमेटिक बर्न यहाँ पर होगी, बर्निंग होगी, जिसकी मदद से Shiba inu जल्दी से जल्दी सप्लाई कम करके प्राइस को बढ़ाएगा। अब जब सप्लाई कम होगी तो प्राइस बढ़ेगी, तो ऑब्वियसली हम एक डॉलर के नज़दीक धीरे धीरे बढ़ेंगे। अभी का क्या कंडीशन है, जैसा कि आपको पता ही होगा कि इतनी भारी भरकम सप्लाई के साथ हम एक डॉलर का जो सपना है Shiba inu से नहीं देख सकते, स्पष्ट तौर पर यह है, क्योंकि इतनी भारी भरकम सप्लाई के साथ एक डॉलर यानी कि five eight nine trillion dollar की शिबा की जो मार्केट कैप है वो हो जाएगा, जो कि पूरे वर्ल्ड में पॉसिबल ही नहीं है, इतनी तो बड़ी बड़ी कंपनियां नहीं है। लेकिन जब सप्लाई कम हो जाएगी, आप सोचिए कि एक साल में अगर प्रतिवर्ष अगर Shiba torch 100 trillion Shiba burning करे तो ऑब्वियसली अगले साल 400 ट्रिलियन, उसके बाद 300 ट्रिलियन बचेगी, उसके बाद 200 ट्रिलियन बचेगी और फिर 100 ट्रिलियन बचेगी। और अगर 100 ट्रिलियन भी रही, जो कि आज बिटकॉइन की मार्केट कैप है, उस लिहाज से भी हम Shiba inu को एक डॉलर को तो आसानी से देख सकते हैं और I think दस डॉलर तक भी शिबा जा सकता है। तो ये पॉसिबिलिटी यहाँ पर बन गई है। और यहाँ पर एक चीज़ और गौर करने वाली बात यह है कि यहाँ पर इन्वेस्टरों ने रुचि भी यहाँ पर दिखाया है और इस चीज़ में बताया गया है कि मीम कॉइन के उन्माद में Shiba inu की कीमत को ऊपर चढ़ने में मदद भी की है। यहाँ पर एक चीज़ और देखिए, बताया गया है कि बोंक, पेपे, डब्ल्यू I F और ब्रीड जैसे मीम सिक्कों में व्यापक उछाल के साथ साथ Shiba inu की कीमत में भी उछाल आया है और बाजार में हाल ही में आई गिरावट के बावजूद मीम सिक्कों के प्रति लोगों में रुचि स्पष्ट तौर पर दिख रही है। और बताया गया है कि Shiba inu की कीमत में जल्द ही ग्रोथ हो सकती है। Shiba inu अपना खुद का यहाँ पर एक चीज़ और गौर करने वाली बात है कि डी ए ओ भी ला रहा है, जिसमें शिबा होल्डर अपनी बात फोरम तक पहुँचा सकते हैं, जिसमें बताया गया है शिबा धारक धारकों को परियोजना के पथ पर अधिक प्रभाव प्रदान करने के लिए डिज़ाइन किया गया है। यानी कि डी ए ओ का उद्देश्य प्रोजेक्ट को उसके मूलभूत सिद्धांत के अनुरूप बनाए जाना है। अब मूलभूत सिद्धांत क्या है? अभी तक आपने Shiba inu को देखा है कि कोर टीम ही इसको कंट्रोल करती थी, लेकिन अब अभी कुछ महीने पहले कुसामा ने एक स्टेटमेंट भी दिया था जिसमें स्पष्ट तौर पर बताया था कि हम कम्युनिटी को ही पूरी बागडोर सौंपने वाले हैं, ठीक है, कम्युनिटी ही कंट्रोल करेगी शिबा टोकन को। और ये बात इस डी ए ओ के लॉन्च होने के साथ ही स्पष्ट हो जाती है, क्योंकि कम्युनिटी ही अपनी राय अपना मत यहाँ पर दे सकता है और उन्हीं के अनुरूप डी अपना जो Shiba inu अपनी पॉलिसी अपना अपडेट और जो भी है आगे रणनीति क्या है वो बनाएगी, जो कि एक तरीके से इन्वेस्टरों को एक तरीके से एक ये पॉजिटिव सिग्नल मिलेगा कि यार कम्युनिटी का साथ ही इस टोकन दे रहा है तो टोकन में उल्लेखनीय वृद्धि यहाँ पर हो सकती है। और यहाँ पर एक चीज़ गौर करने वाली बात यह है कि अगर और नीचे देखें तो व्यापक रैली के बारे में बताया है और इसके अलावा Shiba inu से आगामी दिनों में जिस टाइप से संकेत मिल रहे हैं उसके बारे में भी बताया है, जिसको स्पष्ट तौर पर अगर मैं बताऊँ तो यहाँ पर बोला है कि आपूर्ति की कमी और बाज़ार में मूल्य की कीमत दोनों का अगर Shiba inu कॉम्बिनेशन करता है तो मार्केट में एक बड़ी रैली यहाँ पर आ जाएगी और इन्वेस्टर यहाँ पर जो अपना जो है प्रॉफिट उसे बेचेंगे नहीं और लॉन्ग टर्म के लिए रखेंगे और इसमें इन्वेस्टरों को काफ़ी मुनाफा स्पष्ट तौर पर Shiba inu में नज़र आ रहा है। और बाज़ार में सुधार जिस टाइप से हो रहा है कि जैसे बिटकॉइन का कभी भी जंप लग सकता है, बिटकॉइन कैसे भी करके एक लाख डॉलर के करीब अभी 2024 में ही चले जाएगा और 25 में और 24 में एक बुल रन की एक्सपेक्ट हम कर रहे हैं। और वैसे भी अक्टूबर के बाद मार्केट में कई एक्सपर्ट की तरफ से ये कहा गया है कि मार्केट पंप दिखाएगा यहाँ पर, और ये जो पंप दिखाएगा ना मार्केट उसी दिशा में दिखाएगा जिस टाइप से हम मार्केट में एक उछाल की यहाँ पर संभावनाएं देख सकते हैं। फिर भी अगर मैं प्राइस प्रेडिक्शन यहाँ पर बताऊँ तो Shiba Inu एक डॉलर चौबीस में तो नहीं जाएगा, बट हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि Shiba Inu दो जीरो से लेकर तीन जीरो किल कर देगा। दो जीरो तो इस 2024 में कर देगा और 25 जब तक बुल रन खत्म होगा तब तक तीन जीरो तक संभावना है, दो से तीन जीरो तक Shiba Inu अपनी किल कर देगा और एक सेंट के लेवल को Shiba Inu टच कर सकता है और एक सेंट से भी ज़्यादा यानी कि दो रुपये के लेवल तक Shiba Inu मैक्सिमम जा सकता है। और अगर एवरेज हम देखें तो दो जीरो तो यहाँ पर आसानी से किल होगी और तीसरी जीरो के करीब जो अभी 88 का ऑल टाइम हाई है ना, इसको यहाँ पर लगभग दो जीरो के साथ अचीव करेगा अट्ठासी की प्राइस को। और यही संभावनाएं मार्केट में अभी जो है बन रही है, क्योंकि मार्केट में इस टाइप के कई अपडेट जैसे हार्ड फोर्क का लॉन्च होना ये भी आया था। हार्ड फोर्क की मदद से भी मार्केट में एक तरीके से नवीनतम बर्निंग प्रणाली आई है। उधर शिबा ने बड़े अपडेट दिए हैं शिबेरियम के साथ और शिबा हब की भी बात कही गई है। ये सभी कारण रहेंगे कि इन्वेस्टर अन्य मीम टोकन की तुलना में शिबा को ज़्यादा तवज्जो देंगे और इस कारण से shiba inu में इन्वेस्टर ज़्यादा आएंगे और उस कारण से मार्केट के बढ़ने के आसार ज़्यादा है। और वैसे भी अगर पाँच साल का तक के लिए shiba inu होल्ड कर लिया ना, तो देखिए दो हज़ार उनतीस अट्ठाईस तक आप यहाँ से करोड़पति बन के निकलेंगे। Shiba inu उसी दिशा में आगे जा रहा है, तैयारी करके रख लो क्योंकि ये सटीक न्यूज़ है जिस टाइप से मार्केट जा रहा है। तो एक डॉलर की कहानी 2025 तो नहीं लेकिन 28 में हम लिख सकते हैं, ये पॉसिबिलिटी है Shiba Inu से। I hope video enjoy किया होगा। चैनल सब्सक्राइब करके रख दीजिए। हालांकि एक सूचनात्मक सलाह है, इन्वेस्टमेंट सलाह नहीं है। आप रिसर्च करें उसके बाद ही इन्वेस्ट करें।